पटना से बड़ी खबर आपको बता दें, जहाँ पर बीजेपी के प्रदेश उपाध्यक्ष जेडीयू में शामिल हुए बीजेपी नेता rajeev ranjan जेडीयू में शामिल हो गए हैं। 2010 से 2015 तक जेडीयू से विधायक रहे। अगस्त 2015 में बीजेपी में वो शामिल हो गए थे। जेडीयू में शामिल होकर rajeev ranjan ने कहा, nitish kumar को छोड़ना मेरी गलती थी। तो फिलहाल ये सीधी तस्वीरें भी हम आपको दिखा रहे हैं, जिन तस्वीरों में आप देख पाएंगे कि घर का भूला अब वापस घर आ चुका है और इसको लेकर उन्होंने साफ तौर पर कहा कि nitish kumar को छोड़ना मेरी बहुत बड़ी गलती थी। पटना में बीजेपी के प्रदेश उपाध्यक्ष जेडीयू में शामिल हो चुके हैं बीजेपी नेता rajeev ranjan, जिन्होंने 2015 में साथ छोड़ दिया था जेडीयू का, अब वो एक बार फिर से जेडीयू के पास आ चुके हैं। यानी कि घर वापसी को लेकर जेडीयू के तमाम दिग्गज नेताओं के बीच खुशी है कि बीजेपी को छोड़ rajeev ranjan एक बार फिर से जेडीयू में शामिल हो गए हैं। 2010 से 2015 तक जेडीयू से विधायक रहे और अगस्त 2015 में ही उन्होंने बीजेपी में शामिल होने की कसम खाई थी और उसके बाद फैसला लेते हुए वो बीजेपी में शामिल हो गए थे। जेडीयू में शामिल होकर rajeev ranjan ने कहा, nitish kumar को छोड़ना मेरी गलती थी। यानी कि 2015 की गलती अब खुद rajeev ranjan ने इस साल सुधार ली है। तो देखिए, फिलहाल Lalan Singh के साथ बातचीत करते नजर आ रहे हैं rajeev ranjan. हालांकि जब उन्होंने जेडीयू में वापसी की, घर वापसी के दौरान उन्होंने साफ तौर पर यह कहा स्पष्ट शब्दों में कि nitish kumar को छोड़ना मेरी बहुत बड़ी गलती थी और अब मैं इस गलती को सुधारना चाहता हूं। आपको बता दें कि 2010 से 2015 तक वो पहले जेडीयू के साथ थे, उसके बाद अगस्त 2015 में उन्होंने बीजेपी का दामन थाम लिया था और बीजेपी का दामन थामने के साथ ही अब एक बार फिर से उनकी वापसी हुई है। यानी कि बीजेपी को छोड़ अब जेडीयू में वापस आ चुके हैं rajeev ranjan और दोनों फिलहाल बातचीत करते नजर आ रहे हैं। और जिस तरह 2024 का लोकसभा चुनाव है, 2025 का विधानसभा चुनाव है, इन चुनावों के मद्देनजर ये बहुत जरूरी है कि जो दिग्गज नेता हैं, जिनके चेहरे का अपना एक महत्व है और जिन्होंने अपना एक वर्चस्व कायम किया है अपनी मेहनत से, लोगों के बीच कर्मठता से, उन लोगों की वापसी घर में हो, ताकि जेडीयू अगर आगे कोई सपना देखती है तो उस सपने को साकार करने में इन दिग्गजों का समर्थन बहुत काम आएगा। देखिए, nitish kumar को छोड़ना मेरी गलती थी, ये वो शब्द जो साफ तौर पर rajeev ranjan ने बीजेपी को छोड़ने के बाद जेडीयू के साथ आने के बाद कहा है। उन्होंने कहा, nitish kumar को छोड़ना मेरी गलती थी, मुझे nitish kumar को नहीं छोड़ना चाहिए था। अगस्त 2015 में उन्होंने जेडीयू का हाथ छोड़ के बीजेपी का दामन थाम लिया था और उसके बाद से ही ये कयास लगाए जा रहे थे कि अब आगे आखिर क्या होगा, लेकिन किसी ने ये उम्मीद नहीं की थी कि 2024 के आम चुनाव में और 2025 के विधानसभा चुनाव के बीच कुछ ऐसा भी होगा। तो अगस्त 2015 में वो बीजेपी में शामिल हुए थे। nitish kumar को छोड़ना ये मेरी गलती है, ये इन्होंने साल 2023 में कहा। ज्यादा जानकारी के लिए हमारे साथ हमारे संवाददाता रजनीश जुड़ गए। रजनीश, फिलहाल बीजेपी नेता rajeev ranjan की चुनाव से पहले जेडीयू में वापसी, क्या कयास लगाए जा रहे हैं, क्या उम्मीद की जाए अब इस घर वापसी से?
इस्लामपुर से विधायक रहे हैं 2010 से लेकर 2015 तक rajeev ranjan जेडीयू के टिकट पर इन्होंने चुनाव लड़ा था और 2015 के अगस्त में बीजेपी में चले गए थे। मगर पॉलिटिक्स में जिस तरीके से मानस बनानी होती है, लोगों की एक सोच बनानी होती है, एक परसेप्शन बनानी होती है, तो एक मैसेज जाएगा कि बीजेपी के चूंकि प्रदेश उपाध्यक्ष के पद पर थे, मीडिया देखते थे, तो इनका जेडीयू में आना, जेडीयू से एक बड़ा कार्यक्रम बनाना चाहती है। और ये देखिए पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष के समेत नालंदा से आने वाले जितने भी विधायक हैं, एमएलसी हैं, नेता हैं, वो तमाम लोग यहाँ मौजूद हैं। तो जेडीयू बीजेपी से आने वाले उनके पूर्व प्रदेश उपाध्यक्ष का किस तरीके से स्वागत कर रही है, वो ये तस्वीर पेश करना चाहते हैं और ये बताना चाहते हैं कि अब हमारी कोशिश कितनी मजबूती से हम आने वाले वक्त में ऐसे लोगों का स्वागत करते रहेंगे।
ठीक है, आपका बहुत बहुत शुक्रिया इस तमाम जानकारी के लिए रजनीश।